Audio Jungle.
नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे कुंडली में और जीवन में पिता और पुत्र के रिलेशन के बारे में। अक्सर हमने अपने जीवन में हम देखते हैं कि पुत्र जो है अपने पिता के लिए कष्टकारी है, पुत्र और पिता की आपस के जो संबंध है वो अच्छे नहीं हैं, दोनों के विचारिक मतभेद जो है वो चलते रहते हैं। तो उसका क्या कारण है, कुंडली में कौन से ग्रह ऐसे खराब होते हैं कि हमें ये चीजें जो है वो देखने को मिलती हैं। AstroGuideMalikk में आप सभी का स्वागत। दोस्तों टॉपिक को शुरू करते हैं। दोस्तों कुंडली में जब हम बात करते हैं पिता और पुत्र के संबंध के बारे में, तो सबसे पहली बात हमें ये ध्यान में रखनी चाहिए कि कुंडली का सूर्य, मतलब कि कुंडली में लगन में सूर्य उच्च के होते हैं, तो सूर्य को कुंडली में पिता का कारक जो है वो बोला गया है। दोस्तों आपने अक्सर सुना होगा कि जब कुंडली में सूर्य और शनि आपस में कहीं ना कहीं मिलते हैं तो पिता और पुत्र की कहीं ना कहीं संज्ञा जो है वो दी गई है। शनि को सूर्य का पुत्र ही बोला गया है दोस्तों। तो जीवन में और कुंडली में जब ये दो ग्रह आपके इकट्ठे किसी बुरे भाव में बैठ जाते हैं दोस्तों, तो अक्सर जिनकी कुंडली में ये युति बनी होती है तो आप निश्चित ये कह सकते हैं कि पिता और पुत्र का संबंध जो है वो आपस में अच्छा नहीं होगा। दोस्तों सूर्य और शनि ये दोनों एंटी प्लैनेट्स हैं। हालांकि कुंडली में शनि को सूर्य का पुत्र ही बोला गया है दोस्तों, पिता का फर्ज जो है वो सूर्य निभाने वाले हैं, बट इनकी आपस में जो तासीर है वो अलग है। सूर्य आपके जीवन का जोश है, आपका आत्मविश्वास है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल है, आपके जीवन की गति है, आपको एक लीडरशिप क्वालिटी जो है वो देने वाला है, स्वाभिमानी है, आप अपने परिवार को लीड करने की क्षमता रखते हैं जिनकी कुंडली में सूर्य अच्छे हो। लेकिन जहां पे सूर्य और शनि आपस में मिलते हैं तो शनि की तासीर क्या है दोस्तों, शनि अच्छे हों तो बड़ा अच्छे फल देने वाले हैं, लेकिन जब नेगेटिव हो जाते हैं तो इंसान नुक्ताचीनी करने वाला, बुरी संगति में लिप्त होने वाला, हर छोटी बातों को पकड़ के उनमें से कहीं ना कहीं नुकसान, नेगेटिविटी को देखने वाला जो है इंसान होता है, और अपने जीवन में सुस्ती, कहीं ना कहीं उसके अंदर चुस्ती, चालाकी, ये चीज़ें कहीं ना कहीं नेगेटिव होती हैं और बुरी संगति के कारण नॉन वेज, ड्रिंक, मांस, मच्छी, मदिरा, इन चीज़ों का सेवन जो है वो करना शुरू कर देता है। तो ये शनि की नेगेटिव असर की चीज़ें हैं।
कुंडली में एक सिंपल सा नियम होता है दोस्तों, जब सूर्य और शनि आपस में मिल जाते हैं तो कुंडली में बैठे हुए मंगल खराब होते हैं, मंगल बद बन जाता है। अब अगर आप मंगल को देखोगे, क्योंकि मंगल कुंडली में खराब हो चुके हैं, तो मंगल क्या है? मंगल आपके जीवन में ऊर्जा है, आपका साहस है, आपकी स्ट्रेंथ है, आपकी बॉडी में चलने वाला रक्त जो है, जो खून जो है वो मंगल है। लेकिन सूर्य और शनि के इकट्ठे होने से मंगल खराब हुए तो आप छोटी सी बातों को लेके भड़क जाएंगे, गुस्सा आपके अंदर बढ़ जाएगा, ईगो क्लैश हो जाएगा, विचारिक मतभेद शुरू हो जाएंगे। किसके साथ? सूर्य और शनि की युति के कारण पिता और पुत्र के साथ। तो दोस्तों मंगल बद जो यहाँ पे बनते हैं वो राहु का नेगेटिव असर होता है, और राहु तो वैसे भी तकलीफ देने वाले छाया ग्रह हैं। तो आपके जीवन में जब ये युति कहीं बुरे भावों में बनी हो, अष्टम का बना हो, द्वादश का बना हो, छठे का बना हो, तो ये चीज़ें आपको समझनी चाहिए, इनके उपाय जो हैं वो आपको जरूर करने चाहिए। हालांकि जब कुंडली में सूर्य शनि इकट्ठे होते हैं दोस्तों, तो जो पुत्र होता है उसको दूर, पिता से दूर रहना ही उसके लिए अच्छा होता है। इससे पिता की तरक्की भी होती है और पुत्र भी अपने जीवन में सेट हो जाता है। लेकिन अगर आप दोनों पिता और पुत्र कहीं ना कहीं एक ही व्यापार में काम कर रहे हैं, तो आप यकीन मानिए वो काफी लंबा अरसा जो उनका आपस में क्लैश है वो चलता रहेगा, और ये वातावरण जो माहौल जो है तनावपूर्ण कहीं ना कहीं रहता होगा, घर के अंदर भी और बाहर भी। तो इस चीजों को आपको समझना जरूरी है दोस्तों। जब कुंडली में दोस्तों सूर्य भी राहु के साथ होते हैं, सूर्य नीच के होते हैं, सूर्य सप्तम भाव में नीच के हैं, पंचम का राहु बैठा हो, लगन का राहु बैठा हो, सूर्य भी कहीं ना कहीं शनि के साथ बैठे हों, तो ये पिता के लिए कष्टकारी समय होता है। जैसे ही संतान पैदा होगी, पिता का चलता हुआ व्यापार जो है वो बंद हो जाएगा। तो इन चीज़ों को भी समझना बड़ा जरूरी होता है दोस्तों, क्योंकि कुंडली की विवेचनाएं करते समय हमें ये चीज़ें ज्ञात होती हैं कि आपके जीवन में कुंडली में बैठे हुए ग्रहों की संज्ञा क्या कहती है। दोस्तों कई बार मैंने देखा है जब कुंडली में सूर्य शनि इकट्ठे होते हैं तो लोग, कई एस्ट्रोलॉजर जो मैंने देखे हैं वो रूबी या फिर नीलम का रतन जो है वो पहना देते हैं। लेकिन आपको ये चीज़ देखनी होगी कि क्या वो आपके जीवन में पहना हुआ रूबी या फिर नीलम कहीं बुरे बाबों का असर तो नहीं दे रहा। तो ये चीज़ें भी आपको देखनी नियम रूप से जरूरी होती हैं दोस्तों। दोस्तों सूर्य शनि की युति अगर आपकी कुंडली में बनी हुई है दोस्तों, तो आप यकीन मानिए अपने घर में कोई भी सेलिब्रेशन जो है वो ज़्यादा ना करिए। कोई बर्थडे सेलिब्रेशन मना रहे हैं, कोई कोई ऐसा आपके घर में फंक्शन आ चुका है कि आपको बनाना पड़ेगा वो फंक्शन, तो उससे पहले थोड़ा सा नमकीन जो है वो डिस्ट्रीब्यूट जरूर कर दीजिए। इससे राहु की नेगेटिविटी, मंगल की नेगेटिविटी और कहीं ना कहीं सूर्य शनि का संबंध आपस में कहीं ना कहीं अच्छा होना शुरू हो जाता है। मीठे का वितरण जो है वो आपको कम करना होता है।
तो दोस्तों, पिता और पुत्र की संज्ञा का संबंध आपकी जन्म जन्म कुंडली में बैठे हुए सूर्य और शनि से ही हम देख सकते हैं। डिपेंड करता है कि सूर्य आपके लगन में है और कहीं ना कहीं बुरे भावों में बैठे हुए हैं, तो उनके उपाय आप कुंडली के अनुसार ही करें। वैसे भी दोस्तों, सूर्य शनि जब इकट्ठे होते हैं तो आपको अपने पिता का सम्मान जो है वो करना चाहिए, तभी वो ग्रह आपको अच्छे फल दे सकता है। सूर्य को जल अर्पित आप कर सकते हैं, रविवार के दिन गुड़ पानी में बहा सकते हैं। शनि की बुरी चीजें जैसे नॉन वेज, मांस, मच्छी, मदिरा, गलत संगति जो शनि को खराब कर रही हैं, उनको अपने से दूर करिएगा और सूर्य की पावर को अपने अंदर बढ़ाइएगा, तभी आपको अच्छे रिजल्ट जो हैं कुंडली के अनुसार ग्रहों के मिल सकते हैं। दोस्तों, यही संबंध अगर आपकी जन्म कुंडली में कोई बुरे भावों में जैसे कि द्वादश में हो, सप्तम में हो, तो मैरिड लाइफ को भी ये संबंध जो है वो खराब करते हैं, क्योंकि सूर्य शनि के मिलने से पूर्णतः मंगल बद होता है और जिनका कुंडली में मंगल बद होता है ऐसे लोगों के रिश्ते ज़्यादातर चलते नहीं हैं। उनके खून के संबंधित जो रिश्तेदार होते हैं, चाहे वो उनके चाचा हो, मामा हो, चाहे वो उनके सगे संबंधी हो, तो सभी से रिलेशन जो है वो धीरे धीरे करके खराब होने शुरू हो जाते हैं। क्योंकि मंगल का अरसा क्या होता है, 28 से लेकर 33 की उम्र का, तो इस पीरियड में आने वाले 5 साल के अंदर काफ़ी तनावपूर्ण स्थिति जो है वो बन जाती है। तो मेरी आपसे निवेदन यही है कि सूर्य को अच्छा करिएगा और शनि की नेगेटिविटी को कम करिएगा, तभी आपको अच्छे फल जो है वो मिल सकते हैं। और कुंडली के उपाय अपने वर्षफल के हिसाब से और जन्म कुंडली की महादशाओं के हिसाब से आपको जरूर करने चाहिए, तभी आपको अच्छे फल जो है वो मिल सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ऐसे ही टॉपिक्स, वीडियोस, कंटेंट जो हैं वो हम आप लोगों के लिए बनाते रहेंगे। आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। शुभ रात्रि।